तो हमारे साथ राशीद एक बार फिर से जुड़ गए हैं नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका चैनल टेली घजाना में पठान की सक्सेस का जश्न मनाने के लिए बॉक्स आफिस पर चीज़े डिसकस करने के लिए जवान के बारे में कुछ बाते डंकी के बारे में कुछ बा दने बाद आपका जब भी आपसे मिलता हूं बहुत अच्छा लगता है खुशी का अहसास होता है अपने पन का हसास होता है और अभी तो मिलने की एक और बड़ी बज़ा हो गई है जो कि है पठान और पाटसो करोड यार पांच दिन में बहुत बड़ी बात है वट इस किल ये किलेक्सी में लोग परदे खार देंगे यान आच और जुमें जो पठान या फिर बेशानम रंग दोनों गानों पर पब्लिक ना चरीए दोस्तों ना चरीए थी आपको मालूम होगा और तेरे पर मुस्कुराहट है तो समझ जाएं कि फिल्म हिट है पब्लिक हुष तो इसमें बीच में आता है क्योंकि कुछ चीजे थी जो हमने करना चाहिए प्लस एक ऐसी स्टोरी लाइन है जो कि कापी जाधा कॉमन है सीन्स की अगर बात की जाए कुछ-कुछ सीन्स अफ्कॉस हॉलिवूट की एवेंजर वेंजर से लिए गए लग रहे हैं वाट इस आपको क्या क्याना है वॉक्स ओपीस पे जो फिल्में चलती है मतलब जो आम ओडियंस होती है उनको फरक नहीं पड़ता है कि वीएफेक्स कैसा है स्टोरी क्या है उन्हें चाहिए मसाला और शारुक खान ने वह दिया है अगर आप एक्शन सीक्वेंस देखें तो बहुत ही बड़े पैमाने पर आपको एक्शन देखने को मिलता है और ब अगर इसे करती ना तो और बड़ा होता है मुझे ऐसा लगता है लेकिन ओडियंस को फरक नहीं पड़ता है ओडियंस को चाहिए एक्शन डायलोग और बैक्ग्राउंड म्यूजिक काने जो इस फिल्म में है और इसलिए यह फिल्म इतनी काम्याब होई मुझे ऐसा लगता ह अच्छा बाइधर पठान तू कंफर्म है कल जब पठान तू हंड्रेट परसंट कंफर्म है लेकिन उससे पहले शारुक सल्मान की फिल्म है ताइगर वर्सिस पठान आतीते चोपडा ने पूरी कहानी लिख रहे हैं अधीते चोपडा उनके टीम तो मुझे ऐसा लगता है क्योंकि शारुक सल्मान दोनों बुड़े हो रहे हैं तो उससे पहले मतलब जितना जल्दी हो इस फिल्म को बनाएं तो मुझे ऐसा लगता है और ऐसी अंदर की खबर भी है कि टाइगर और वर्सिस पठान बनने जा रहा है यानि शारुक खान सल्मान खान दोनों सोलो हीरो मेरेजर आने माते हैं तो दोनों का रूल बराबर हो और दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट हो तो मज़ा आजाएगा अभी तो कुछ के लिए नहीं है देकि अगर दूनों एक दूसरे को मार रहे हैं पूरी फिल्म में और एंड में दिखाया जाए कि ताइगर बदला ले र होलिवुड में ऐसे फिल्म बननी चाहिए आप देखें पठान कितना पब्लिक प्यार कर रही है और शारुक खान ने साबित कर दिया कि मीडिया को उनकी जरूरत नहीं है वह बिना प्रमोशन बिना इवेंट ये कितना बड़ा ओपनिंग देना बहुत बड़ी बात थे हाल अगर शारुक खान बड़े जोर्नल में आएंगे फिर तो कोई मुकाबला ही नहीं कर सकता है इसा मेरा मानना है और आप पता चल गया होगा इसकी जारुक सहाब ने तो यह की शारुक साहब जो है उनका करियार और हो चलता है काफी रिपोर्ट्स में काफी लोग बोलता रहे शारुखान के बस की नहीं है ये वो करते लेकिन उस चीज़ को उन्होंने पीछे कर दिया दूसरा ये था कि जब से OTT आया है तब से बॉलिवुड को ग्रहेंड लग गिया है 2020 से और बॉलिवुड उभर कर नहीं आ पा रहा तो कहीं न कहीं ये करारा जवाब दिये मुझे ऐसा लगता है तीसरा मुझे ऐसा लगता है जो टेक्निकली देखा जाए तो वो है कि साउथ की फिल्म ही सिर्फ मसाला बना सकती थी और उसी कोई काफी करके बॉलिवुड अपना मसाला बनाते थे लेकिन यहां पर ओरिजिन मसाला है और इसा मुझे लगा और चौथा जो मुझे ऐसा लगता है कि लोग सुचते से कि केजिएफ चप्टर टू को पीछे नहीं कर पाएगी पीछे नहीं कोई भी बॉलिवुड फिल्म में इतना माई का लाल नहीं है यह है वो है करके काफे सारी चीजे बोलते थे असलब इनके पब्लिसिति करने से फिल्म हीट फ्लॉप हो जाएगी आज मैं बहुत सारे यूटूबर को जानता हूं जो नेगटिविटी कर रहे थे पठान का कि वी एफेक्स खराब है ऐसा है वैसा है एक यूटूबर है मैं नाम तो नहीं लूगा लेकिन अभी वह भाई आज वो सब डिप्रेशन में क्योंकि मैंने पठान बंते में देखी है मुझे पता था पठान क्या होगा राउट भाई आपको याद होगा मैंने कहा था कि ट्रेंग कूप और फाइट सीक्मेंट शारुख सलमान का और मैंने डायलोग भी लीक कर दी थी कि शारुख सलमान अब करेंगे कि 25 साल से रहा के लिए काम कर रहे हैं तब तक काम करेंगे अब यृटार्यमेंट लेना चाहिए फिर दोनों बात करते हैं बच्चों पर नहीं चोड़ सकते हैं तो यह सब दिन मुझे पता था और जैसे मैंने बताया था कि दोनों फैर कर रेंग कूप खड़ तो शारुक खान को हलके में ले रहे थे शारुक खान ऐसे एक्टर है जो रॉमैंटिक जॉनर में बड़ी ओपनिंग्ग लैस में ब्लॉक्बस्टर फिल्म दे चुके हैं वह अगर बड़े जॉनर में आएंगे तो फिर उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता है और अभी तो कि लोग ये क्या रहे हैं मैं आपको बताता हूं शोशल मीडिया पर नजर रहती है आपने भी पड़े ही होंगे ऐसे चीजें कि शारुक खान को ठीक है चार साल बाद आ रहे लेकिन इस फिल्म को पात्सो करोड तक सलमान भाई ने पहुंचाया है और उनकी एंट्री की देखें दबंख्री कोक्स ओफिस दे फ्लॉप हो गई रादे ड्रियास्टर हो गई उसके बाद आई थी उनकी एक और फिल्म अन्पीम जिसको ओपनिंग चार परोड़ ठीक है रेस को तुम छोड़ देते हैं वह पहली की बात है मैं रिसेंट बात कर रहे हैं रिसेंट पर दो कर यह कहना बिल्कुल गलत है कि सलमान खान के आने से ना एक वंटा है कि हमारा करण अर्जुन आ गया है एक इंपक्स पड़ता है सब्कांट के वजए से और बॉलिवूड में जुखापन था तुक चुका था Bollywood और Bollywood की ओडियस को ये फिल्म देखनी थी ट्रेलर देखके डिसाइड कर ली थी कि पठान हमें देखनी है हर्भाल में क्योंकि Bollywood की फिल्में लगतार by और पठान से उमीद थी और पठान ने वटकर दिखाया जब बहुत जादा टेरिफिक लग रहा है जब वह जब रोग में वह जो पाइटिंग कर रही है वो जब शारुखान को पकड़ लेते हैं जॉन अब्राहेम और वो पच्छाती है वो इतना शांदार एक्दम देखें लिटल ही वजा आगया आपको क्या कहना है इसकी कोरिग्राफिय बहुत अच्छी की गई है किसे मिसन इंपोसिबल के टीम थी कैसी उन्नील थे मैड मैक्स के टीम और दिपिका पांद कौन मतलब सिर्फ आक्शन सीक्वेंस में तो जबरतस लग रही हैं लेकिन ऐसे भी वह कहर कहर ढ़ा रही हैं स्क्रीन से होट लग रह जाते हैं लेकिन वह हुआ नहीं और चाहती है क्योंकि मतलब कि इतना एक्साइट के लिए वह सकता है पार्टू में यह मिल जाए प्यार और बढ़े पार्टू में बहुत कमाल का का मतलब एक्शन सीन देखें जांव फैरिंग करती है ना बहुत जबर्दस लग रही है बह पारिस का सीन है या फिर शारुक और दिपिका के बीच दबल मीनिंग डायलोग चल रहे है वह बहुत अच्छा लगा पब्ली को बहुत पसंद आ रहा है पूरा फुलोन मसाला है इंटेटर्मेंट है और फिल्म में इंटेटर्मेंट है इस फिल्म चलेगी राशिद कि मुझे ऐसा पताने क्यों लग रहा है कि जिम अभी मरा नहीं है क्या अवेंजर फिल्म में क्या होता है न सुनो क्या होता है यह लोग है न विल्लेंज को मारते नहीं अवेंजर फिल्में सिर्फ एक ख्यानोग मरा अभी तक प्रॉपर मौद अधरवाई जितने भी अपसी कर सकते हैं क्या लगता है आपको बताओ ना थोड़ से करते हैं पन्वाइल चाहिए जौन इब्रहाम बहुत अच्छे बहुत अच्छा किया इस फिल्म में और बहुत ही इंपोर्टेंट करेक्टर हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि जौन को मारना नहीं चाहिए जौन अगर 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 हो जाए ना अगर एक हीरो एक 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 विलेन एंटी हीरो तो फिर दो अलग अलग एक दूसरे को मारेंगे ना तो ठेटर में शारू सलमान के फैंस की बीच मार होगा वह बहुत मज़ाएगा मतलब कुछ ऐसा दिखा सकते हैं ना कि दोनों एक दूसरे को मार रहे हैं और एंड में जाके मिल जाते हैं चलो बहुत अगर अगर और पठान आज एक ब्रांड बन चुकी है आपको पता है राउल भाई पठान की धूम मची हुए बिना प्रोमोशन के पठान शेसो करोड का बिजनेस किया शे दिनों में शेसो करोड का अट्थाइस मिलियन डॉलर और इंडिया में तो आपको पता है तो यह फिल मुझे लगता है ऐसा कि यह मतलब की हजार करोड तक मार सकती है यह तो करोड हजार करोड इसका बिजनेस होगा यार राशिट भाई मुझे लगता ना मेरे को ना पठान पैसे मैंने दो बार परदे फट गए मैंने का वह इतना शोर फिर उसकार में रात को भी गया मैंने सोचे शायड ओडियन्स और भी मुझे मुल्टिप्लेक्स ने गया था और आपने सही बोला मुल्टिप्लेक्स की ओडियन्स भी हंगामा मचा रही है यहां पर है ना मुझे अब पता है सब्सक कितना हला कर रही है कि कुछ सुनाई नहीं दे रहा है कि दुबारा गया स 16 मुझे और अ अच्छा कुछ मैंने रिव्यूर्स के रिव्यू भी देखें जो की बड़े-बड़े जो मसला इंडिस्ट्री में अच्छा लगा लेकिन स्टोरी वह सेम लगा जो ताइगर में था या पर जो वार में था जितनी भी तो बश्चाने के लिए कि किसी के प्रसनल पर जाके वह नहीं बचानेीवाले किसी के प्रसनल लड़ाई को वह रॉजो है वह देश को सेम होती है बस कितना इंपक्ट पड़ती है डायलोग कैसे होते हैं बीजें कितना बड़ा होता है पब्लिक को वही चाहिए और मैंने आपको कहा था कि पठान फिल्म से पब्लिक को मास्टर पीस कोई उमीद नहीं है कि बहुत मास्टर पीस पठान एक डीसेंट फिल्म भी कि वह शाइज जवान आगी क्या लगता है जवान नहीं जंकी वह सब्किए अच्छा कैसे बताएए ना थोड़ा सा राजकुमार हिरानी नाम काफी नहीं है राजकुमार हिरानी आपने आपने अपने त्रीडियर देखा पीके देखा मुन्ना भाई देखा संजू देखा राजकुमार हिरानी राइटिंग में जो काम करते हैं वह चार-पांच साल लिखने में लगते हैं और तब जाके टैरेट करते हैं तो मुझे लगता है जंकी दो हजार क्रोड कलब बोलेगी दो हजार करोड उससे ज्यादा बिज्यस कर सकती है जंकी तुकि पोटेंसिल अब है पठान चली है लेकिन हिंदी में चली है लेकिन जो जवान आएगी ना कि जवान जो आएगी ना वह सकता है बॉलीवुड की पहली फिल्म हो जो डब में तमील और तेलगु में और जो भी बहसाओं में रिलीज़ों वहाँ पे यह करेगी मुझे ऐसा लगता है क्यासे टीरेट्र ने साुठ के लिए इसमय हमधिय Otherwise पाणलन नहीं चलान में जीरिवान का गहना यह जैकिन जो जो जहान ताइब की फिल्म है जमान और इसमें भी इंटरनेशनल प्लेवर डाले गए क्यूंकि मैड मैक्स की तीम आई ये और उन्होंने पूरा एक्शन डिजाइन किया है दो कि मैंने देखा है ट्रेंग के कैंटेनर के उपपर बहुत जबरदस सीक्वेंस है और गाडिया तो बहुत बहुत उड़ेगे इस फिल्म बहुत उड़ेगी इसर का वेट करें रहे रहा है अच्छा एक लुक ऐसा है शारुक खान के सट पर बाल नहीं पूरा बॉल्ड है और एक लुक ऐसा है मतलब कि आपको सप्राइज करेगा जमार मैं आपको बाद बताऊंगा किसका लुक कैसा है यह तो रेट शीमीज की नजर पड़ी है अजब उलडातर की एक मैंने पठान मैंने पठान का ना वो विशाल दंदानी का मुझे एमेल है चाह अरु और इस भी कि कि आगे से नहीं करूंगा ओ अच्छा आपरे मतलब यह खतरनाक सिच्वेशन है यार पठान के बारे में मैंने बहुत सारी बाते पहली बताई थी ना तो वाली फॉलो कर रहे हैं तो वह कह रहा है कि भाई तुम्हें कहां से पता चल रहा है तो मैंने का मुझे पता नहीं चल वह तो बाज में बात करेंगे आपके सिक्सेंस की अचा जवान से क्या लगता है जवान क्या पठान का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी नहीं तोड़ पाएगी लेकिन यह ब्लॉगबस्टर फिल्म हाँ हाँ ब्लॉगबस्टर है क्योंकि पठान में एक हॉलिडे है जब अगर हिंदी से या और इंडिया भी 300 क्रोड कमा लेती है बहुत बढ़ी बात हो जाए कि शारुक खान लगतार जो बैक टूबैक टीन सो और डंकी बात ही है तरकि जवान साथ में बहुत चलेगी अच्छा अगर श्याइल करना चाहों कि बहुत ही अलग तरह का फिल्म है मत पंजाब पंजाब के जो लोग होते हैं जहें चाहता है और उन्हें अंग्रेजी आनी चाहिए तो यहाँ पर बंट्री में नहीं कर पाएन लाजु और र देना कि विक्शेय ह्नाना तो यहां पर ना वनिटीचर को नहीं प्रकिलिए और शारुक खान का विजा कैंसिल हो जाएगा फिशारुक खान दंकी मारेंगे कपुतरबाजी करेंगे यानि पैदल निकल देंगे तभी तो वह तो वह शायद UAE में वहां पर शूट हुआ है शायद रगिस्तान अगुस्तान दिखाना है उनको तो वह बहुत सारे लोगों क कहानी है जो रिख कहानी पंजाब के जानते हैं कि वहां कि आज भी बहुत सारे लोग है पंजाब के जो टंकी मार के किसी देश में गाएं और आज तक वापस ना पाएं मर गये हैं जिन्दा है कुछ भी नहीं पता है तो बहुत ही इमोस्तियों सब्सक्राइब और आज यू हिरानी बना रहे हैं तो फिर वह मास्टरपीस ही बनाएंगे सुमारी बात सुनके तो ब्रो मेरे को गूसबंस हो गए मतलब है यह मतलब कि यह फिल्म कर लेगी 350 क्रोड़ हिंदी में है कि संदे यह 120 क्रोड यह संडे को यह 111 कर fråई है कि संडे संडे को यह उठेगी यान्यी यह वाली टूट रहा है तो यह मुझे लगता है 99 परसेंट की बहुत बड़ी बात है और यह रिकॉर्ड अब करेगी कुछ ना कुछ कमाल करेगी बड़े स्केल के फिल्म में टाइगर 3 मनीज सर्मा बना रहे होते और राइटर है पठान के राइटर है स्रिधर रागवन ने और वहां भी पठान जाएगा और मुझे ऐसा लगता है ना कि अभी वह सीन शूट हुआ नहीं है अब होगा उन्होंने बचा के रखा था पठान के रिस्पोंस देखने के लिए अब पठान चल गई अब वह सीन बढ़ा देंगे शारू खान का और वहां पर हिंट देंगे या तो पठान चूकता या फि अच्छी बात है दो सुपरस्टार काम कर रहे हैं एक साथ और और यहीं चाहिए और बॉलीवूड हमारा बच जाए और नाइटीज में में पूरा रूल किया शारूख खान ने ओवर सीज के मार्केट में जाके धलका मचाया आज रजा मौली सर को लोग जान रहे हैं ओवर ट्रीपल आगे युएस में ड्स मिलियों ड्रकावार की इतना है इसा है पथा आज 10 मिलियंग कर चुकी है यह विना पिजय के बीना हाइटीज में इसारूख खान का पावर यह ऑवर सीज में मतलब वहां उनके लॉय से टेहां उहां पे तो ऑवर से में दूर से आख़ए म लेकिन शारूख खान का दिमाग बहुत पास्ट काम कर रहा है वह समझ गया है कि बॉक्स ऑपिस कैसे लाना है अब वो लाएंगे अब उनका मुकाबला बॉलीवूड में कोई भी नहीं कर सकते हैं बॉला के बारे में कैसा लगा पूट लेगी अच्छा आजे लिगो और अजी दगंख का डारेक्सण इंप्रूव हो रहा है वो राइव है और यह चलेगी भोला हंडेट परसंट चलेगी डेर सो करोड़ दो सो करोड का आज पास बिज्नेस करेगी बोला चलेगी मेरा एसा मन और मुझे इसकी स्क्रिप्टिंग और इसके एक स्पेशली कैमरा इंगल बहुत प्यारे लगे मतलब जिस तरीके से हमको दिखाया है ना 3D में लेकिन यह कॉपी नहीं करेंगा जड़ा सा बदलाओ करेंगे लेकिन इसमें इमोशनल इंगल डाला जाएगा जाएगा यह फिम चलेगी बहुला अंडे पड़ी सुपरेट फिल्म है मैंने को ट्रेडर देखा था जूटी मकार करके लेकिन इसलिए कि काफी दिनों बाद रॉम कॉम फिल्म आ रहा है और बहुत प्रेस लगा है पता नहीं तो मुझे नहीं पता है लेकिन वह ट्रेलर बहुत अच्छा रही है अच्छा वह सब छोड़ो किसी का भाई किसी के जान इत पे आ रही है और यह फिल्म ओपनिंग लेगी इत पे अब लाइफ तैम तो कंटेंट पे डिपेंड करता है और यह भी एक रिमेक फिल यह फिल्म में जाती है यह फिल्म फ्लॉब हो जाता है यह एक निगटीव पीटीव आ जाता है और सलमांग खान इस तरह का फिल्म पहले भी बना चुके हैं अगर आप किसी के बाई किसी के जान कर टीजर देखो ना तो आपको लगएगा जय हो तो नहीं है आपको प्रावकात फिर्म चलेगी 100% मेरा ऐसा मानना है तो दोस्तों इसके तरीकिते आप देश सारा प्यार दीजिए अफ्कॉर्स को तो देते ही हैं धेश सारा प्यार तैली करदाना को भी दीजिए तैली करदाना की ओडियन्स आप हम भी क्रॉसर कर रहे हैं हम वह इन फैसे ऐसा तो वाचिंगा था थैंकिट्ट्रैट्ट्रिक्ण्ट झाल झाल